असलाम अलेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी यूनिक स्टाल चिकन कड़ाई की रेसिपी जो आप सभी को पसंद आने वाली है तो रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं तो सबसे पहले हम 6-7 टेबल स्पून ओयल शामिल करेंगे और इसे गरम कर लेंगे उसके बाद हम शामिल करेंगे 2 टी स्पून साबुद जीरा वन टी स्पून मेथी दाना और इसे थोड़ा साम सौटी कर लेंगे फ्लेम को हमने मीडियम पे रखना है उसके बाद हम शामिल करेंगे यहां पर मैंने 500 ग्रैम स्टिकन ली है इसे शामिल करेंगे इसे थोड़ा सा 2-3 मिंट के लिए भून लेंगे मीडियम फ्लेम में तो 2-3 मिंट होने के बाद हम टेमाटर शामिल करेंगे जो के मैंने दो दर्मियानी साइस की टेमाटर लिया है च्छोटे पीसेज में अब हम फ्लेम को हाई कर लेंगे और 3-4 मिंट के लिए इसे कुक करेंगे जब तक कि टेमाटर सॉफ्ट ना हो जाए तो टेमाटर यहाँ पे सॉफ्ट हो जुके हैं अब हमने फ्लेम को मीडियम पे रखना है इसके बाद हम शामिल करेंगे 1 टेबल स्पून अद्रक लेसन चॉप किया हुआ नमक हजब ज़रूरत 1 टीस्पून हल्दी 1 टीस्पून काली मिर्श पाउडर और इन सभी मसालों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे पकने के लिए रख देंगे लो फ्लेम में तो यहाँ पर 15 मिंट्स हो चुके हैं अब इसके अंदर हम शामिल करेंगे मैंने यहाँ आदा पाउड धही को फेट लिया था ये शामिल कर लेंगे तीन आदा धरी मिर्चे इसके बाद हम इसे 10 मिनिट के लिए कुप करेंगे लो फ्लेम में तो यहाँ पर 10 मिनिट हो चुके हैं और ये पक चुका है इसे थोड़ा सा हिलाएंगे अब हम फ्लेम बन कर लेंगे और इसे डिशाउट कर लेंगे तो यह थी आज की रेस्पी उमीद है कि आपको ये रेस्पी पसंद आई होगी वीडियो को जरू लाइक कीजिगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी हराने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें मिलते हैं नेक्स वीडियो में अल्ला हाफिज